TDS यानी कि टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। दोस्तों, मैं अपने चैनल पर जब भी कभी किसी fixed deposit या फिर किसी सरकारी योजना के अंदर पैसा इन्वेस्ट करने के बारे में कोई वीडियो बनाता हूं तो मुझे हर एक वीडियो पर एक सवाल बहुत बार पूछा जाता है कि सर आप जिस स्कीम के बारे में बता रहे हैं, अगर हम उस स्कीम के अंदर पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो हमारा TDS कितना कटेगा। तो आज इस वीडियो में मैं आपको TDS के बारे में बहुत ही ज़्यादा डिटेल में और बहुत ही ज़्यादा आसान शब्दों में बताने जा रहा हूं कि TDS क्या होता है, TDS कब कटता है और TDS कितना कटता है, और अगर आप fixed deposit करवाएंगे तो आपका TDS कब कब कटेगा और क्यों कटेगा। तो दोस्तों, TDS के बारे में हर एक बात मैं आपको बहुत ही ज़्यादा आसान शब्दों में बताने जा रहा हूँ। इतने ज़्यादा आसान और सरल शब्दों में बताऊंगा कि अगर इस वीडियो को कोई स्कूल का बच्चा भी देखेगा तो उसे भी पता चल जाएगा कि TDS क्या होता है। तो अगर आप TDS के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से और एंड तक देखिएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए दोस्तों जानते हैं कि क्या होता है TDS यानी कि टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स।
तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि TDS क्या होता है। TDS का मतलब है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, यानी कि स्रोत पर टैक्स की कटौती। इसका मतलब है कि जब भी आपको कोई भुगतान मिलता है, जैसे कि वेतन, ब्याज या फिर किराया आदि, तो भुगतान करने वाला आपके पैसे से कुछ हिस्सा पहले ही काट कर सरकार को जमा कर देता है। इसे हम TDS कहते हैं। यह इसलिए किया जाता है ताकि सरकार को टैक्स पहले ही मिल जाए और आपको बाद में भारी टैक्स एक साथ ना देना पड़े। मान लीजिए आप एक कंपनी में काम करते हैं और आपकी सैलरी पचास हज़ार है। अगर आपकी इनकम पर टैक्स बनता है तो कंपनी आपकी सैलरी का कुछ हिस्सा काटकर सरकार को भेज देगी, बची हुई राशि आपको मिलेगी। यह TDS की प्रक्रिया होती है। तो TDS कहाँ पर लागू होता है? TDS कई जगह पर लागू होता है, जैसे कि सैलरी पर, बैंक के ब्याज पर, रेंट पर यानी कि किराए पर और पेशेवर सेवाओं पर। और दोस्तों, अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि हमने तो बहुत सारी अलग-अलग बैंक के अंदर अपना जो fixed deposit account open करवाया हुआ है, या फिर हम बहुत सारे अलग-अलग तरह के प्रोफेशनल लोगों की सर्विसेज लेते हैं, या फिर अपना पैसा हम जो है वो बहुत सारी अलग-अलग तरह की इन्वेस्टमेंट स्कीम्स के अंदर इन्वेस्ट करते हैं और बहुत सारी जगह पर हम अपना जो पैसा है वो खर्च करते हैं, तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि किस बैंक ने हमारा कितना TDS काट लिया है या फिर किस तरह की प्रोफेशनल सर्विस लेने के लिए हमारा जो कितना TDS कटा है। तो दोस्तों, ये सब आपको तब पता चलेगा जब आप अपना जो है वो इनकम टैक्स रिटर्न भरेंगे, या फिर आप अपने जो इनकम टैक्स रिटर्न यहाँ पर भरते हैं उस अकाउंट के अंदर भी आप देख सकते हैं कि आपका TDS कितना कट गया है। दोस्तों, जब आप अपना इनकम टैक्स का रिटर्न भरते हैं तब आप ये देख सकते हैं कि आपका कितना TDS डिडक्ट किया गया है और क्या आपको टैक्स का रिफंड मिलना है या फिर आपको और टैक्स देना पड़ेगा।
और TDS एक तरह से एडवांस टैक्स होता है जो आपके द्वारा इनकम जो जनरेट की गई है उसके ऊपर पहले ही सरकार को जमा कर दिया जाता है। तो दोस्तों, अगर आपने अलग अलग तरह के बैंक यानी कि कोई अपने fixed deposit किसी और बैंक में की है या फिर कोई अपने पैसा किसी और जगह पर इन्वेस्ट किया है, तो आपने एक बात नोट की होगी कि आपको हर किसी बैंक के अंदर या फिर जहाँ भी आप पैसा इन्वेस्ट करने जाते हैं वहाँ पर आपका जो पैन कार्ड ज़रूर आपसे लिया जाता है। तो ये जो जितना भी टैक्स कटता है ये आपके पैन के अगेंस्ट जमा हो जाता है। तो आप अपनी इनकम टैक्स की प्रोफाइल के अंदर जाकर देख सकते हैं कि आपका कितना TDS टोटल डिडक्ट हुआ है और आपको कितना और टैक्स जमा करना है, या फिर आपका अगर ज़्यादा टैक्स कट गया है तो क्या आपको रिफंड मिलेगा या फिर नहीं। तो अब जाते हैं कि अगर आप किसी व्यक्ति ने बैंक में या फिर Post Office में fixed deposit करवाई है तो उसके ऊपर TDS कैसे लगता है। दोस्तों, बैंक के ब्याज पर जो आप बैंक से इंटरेस्ट लेते हैं उसके ऊपर TDS एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें बैंक आपके द्वारा जनरेट किए गए ब्याज पर यानी कि लिए गए ब्याज पर एक निश्चित राशि काटकर उसको सरकार को जमा कर देती है। आइए इसको विस्तार से समझते हैं। तो मान लीजिए किसी व्यक्ति ने Post Office में या फिर बैंक में कोई fixed deposit या फिर RD कराई हुई है, तो जब आप किसी बैंक के सेविंग अकाउंट, fixed deposit या फिर recurring deposit आदि से ब्याज कमाते हैं और अगर यह ब्याज एक साल में एक निश्चित सीमा से ज़्यादा हो जाता है तो बैंक या फिर Post Office उस ब्याज के ऊपर TDS काट लेता है। तो TDS जो है उसकी सीमा क्या है, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, जो सेविंग अकाउंट होता है उसके ऊपर कोई भी TDS नहीं लगता, चाहे जो ब्याज हो वो कितना भी हो, लेकिन यहाँ पर TDS लगता है fixed deposit या फिर RD के ऊपर। तो दोस्तों, अगर किसी बैंक में एक साल भर का ब्याज एक सामान्य नागरिक के लिए चालीस हज़ार और एक सीनियर सिटीजन के लिए पचास हज़ार से अधिक हो जाता है तो बैंक या फिर Post Office अब आपका जो है TDS काट लेगा। तो TDS जो होगा, जब मान लीजिए एक एग्जांपल के जरिए समझते हैं कि अगर आपने fixed deposit से पचास हज़ार रुपये का ब्याज कमाया तो बैंक जो है वह चालीस हज़ार तक TDS नहीं काटेगा, लेकिन बाकी के जो दस हज़ार हैं यानी कि ऊपर की जो सीमा है उसके ऊपर TDS काट लेगा। तो TDS की दर कितनी है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, सामान्य तौर पर जो TDS की दर होती है वो है दस परसेंट होती है, और ये दस परसेंट की दर तभी होगी अगर आपने अपना पैन कार्ड जो है वो बैंक को दिया हुआ है। लेकिन अगर आपने अपना पैन कार्ड बैंक को नहीं दिया है तो आपको आपके ऊपर जो दर लगेगी, TDS की दर लगेगी, वो लगेगी बीस प्रतिशत। तो दोस्तों, आइए अब हम जानते हैं कि TDS कटने पर क्या होता है। देखिए, TDS जब कटता है आपके बैंक के ब्याज पर, जब भी TDS कटता है तो वो उस डिडक्ट किए हुए टैक्स को आपके पैन नंबर के आधार पर सरकार को जमा कर देती है। तो आपके पास जो ब्याज बचता है वो TDS काटने के बाद का ब्याज बचेगा। उदाहरण के लिए मान लीजिए fixed deposit से आपको पचास हज़ार रुपये का ब्याज मिलना था, तो बैंक पहले से ही पाँच हज़ार रुपये यानी कि दस परसेंट जो TDS काट कर सरकार को जमा कर देगी और बाकी का पैंतालीस हज़ार आपको देगी।
तो अब जानते हैं कि फार्म नंबर 26 एएस और TDS का क्या रिलेशन है। तो दोस्तों, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपका कितना TDS कटा है तो आप फॉर्म 26 एएस यानी कि 26 एएस के अंदर आप देख सकते हैं कि बैंक ने आपके ब्याज पर कितना TDS काटा है और सरकार को जमा कर दिया है। यह फॉर्म आपको टैक्स फाइलिंग के समय में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो अब जानते हैं कि टैक्स रिटर्न में TDS की एडजस्टमेंट कैसे होती है। दोस्तों, मान लीजिए यदि आपके ऊपर जितना टैक्स बनता है उससे ज़्यादा TDS कट गया है तो आप अपनी जो रिटर्न फाइल करते समय उसका रिफंड मांग सकते हैं। यदि आपके ऊपर टैक्स स्लैब 10 परसेंट से कम है, जैसे कि मान लीजिए आपकी जो इनकम है उसके ऊपर कोई भी टैक्स नहीं बनता है, तो आप फॉर्म 15G सीनियर सिटीजन के लिए फॉर्म 15H भरकर बैंक को दे सकते हैं, जिससे बैंक आपके ब्याज पर TDS नहीं कटेगा। तो फॉर्म 15G और 15H का उपयोग कैसे करना है और कब करना है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगर आपकी जो टोटल एनुअल इनकम है वो टैक्सेबल सीमा से कम है, यानी कि वो टैक्सेबल नहीं है, तो आप बैंक को ये फॉर्म देकर TDS से बच सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आप एक सामान्य व्यक्ति हैं और आपकी जो सालाना इनकम जो है वो ढाई लाख से कम है, और अगर आप एक सीनियर सिटीजन हैं और आपकी जो सालाना इनकम है वो तीन लाख से कम है, तो आप फॉर्म नंबर 15G और 15H का उपयोग करके TDS की डिडक्शन से राहत ले सकते हैं।
तो दोस्तों, इसके नेक्स्ट वीडियो में मैंने आपको बताया है कि आप किस तरीके से ऑनलाइन फॉर्म छब्बीस ए को देख सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि आपका कितना TDS कटा है। तो उस वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट कीजिए और इस वीडियो के बाद वाली वीडियो को देख सकते हैं। और दोस्तों, इसके अलावा इसी तरह की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।
तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो से कोई नई नॉलेज, कोई नई इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसी तरह की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो जल्द मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।